समझे? It's like like, लोग कहते हैं, जो लोग, कुछ लोग मुझे भी वीडियोस में, कुछ लोग कमेंट्स में पूछे, सर कैल्शियम खाएंगे तो आर्टरीज में कैल्शियम जमा हो जाएगा क्या? नहीं। अगर हम एक एक हर इंसान जिनको जो जो जिनकी डेथ होती है उनको हम अगर ऑटोप्सी करके देखेंगे तो उनके पूरे आर्टेरियल सिस्टम में उसी जगह पे कैल्शियम जमा होता है जहां पर प्लाक होता है, जहां पर कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होता है, जहां क्लॉट होता है। अगर आपके किसी एरिया पे कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट नहीं है तो वहां पे कैल्शियम नहीं जमा होगा। और कैल्शियम की का खदान है आपके पास, आपकी हड्डियां कैल्शियम से भरी हुई हैं। अगर आप कैल्शियम नहीं लोगे तो आपका शरीर हड्डियों से कैल्शियम निकाल लेगा और हड्डियां कमजोर होंगी। आपको जो नॉर्मल अपने डाइट में बैलेंस्ड कैल्शियम चाहिए वो चाहिए। अगर आप इस डर से कैल्शियम नहीं लोगे कि कैल्शियम ज्यादा ले लिया तो आर्टरीज में कैल्सिफिकेशन होगा, एक बहुत ही एक्सेस मात्रा में अगर आप कैल्शियम ले रहे हो तो अलग बात है। अगर बहुत ही एक्सेस मात्रा में आपके खून में कैल्शियम एक्स्ट्रा घूम रहा है हमेशा और हड्डियों में भी भरा पड़ा है, तब it is possible कि जहां जहां पे कुदरती तौर पे आर्टरीज में क्लॉट्स है, जहां पे प्लाक है, ताकि वो प्लाक टूट के बाहर ना जाए, इधर उधर ना घूमे, शरीर उसको फिक्स करने के लिए कैल्शियम का इस्तेमाल करता है। कैल्शियम बहुत पड़ा है तो थोड़ा ज्यादा पड़ेगा वहां पे, थोड़ा ज्यादा डिपॉजिट होगा। ज्यादा कैल्शियम घूम रहा है तो कैल्शियम एक्सक्रीट करने की कोशिश करेगी बॉडी, किडनी से निकालने की कोशिश करेगी, और अगर आप पानी कम पीते हो तो वहां स्टोन भी ज्यादा बनेंगे। सो ऑब्वियसली बात है, ये सिंपल साइंस है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जो लोग कहते हैं कैल्शियम गलती से भी मत खाना, वो आप अपने vitamin D, serum calcium, bone scan करा के देख लो। अगर आपकी हड्डियां कमजोर है, ऑस्टियोपीनिया है, तो ऑब्वियसली हड्डियों में से निकल रहा है, है ना। एज 45 है, 50 है, लोगों की गिरते ही हड्डियां टूट जाती। So what is your status, do a test and you get it evaluated. ठीक है।